Hello everyone, welcome back to my channel Aakash Deep 2.0। रीलबाज लाइक्स और व्यूज के चक्कर में दिल्ली की सड़कों पर इतने खतरनाक स्टंट करते हैं कि दूसरों की जान पर बन आती है। हाल ही में दिल्ली में एक ऑटो रिक्शा पर स्टंट का वीडियो वायरल हुआ था। दिल्ली के Signature Bridge का ये वीडियो था। इस वीडियो में दिखाई दे रहा था कि एक युवक ऑटो के बाहर लटक कर स्टंट कर रहा है। इस दौरान ये शख्स साइकिल सवार से टकरा जाता है। गनीमत रहती है कि पीछे से कोई तेज रफ्तार से गाड़ी नहीं आ रही थी, उसकी जान बच जाती है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया था और लोग इसके खिलाफ एक्शन की मांग कर रहे थे। दिल्ली पुलिस ने ऑटो की पहचान करते हुए सीज कर दिया है। दिल्ली पुलिस ने खतरनाक तरीके से वाहन चलाने और मोटर वाहन अधिनियम की धाराओं के तहत चालान जारी कर दिया। ऑटो को सीज कर दिया गया है। दिल्ली पुलिस की ओर से ट्वीट कर इसकी जानकारी दी गई। दिल्ली पुलिस की ओर से कहा गया कि Signature Bridge पर ऑटो रिक्शा स्टंट मामले का संज्ञान लेते हुए ऑटो रिक्शा को सीज करते हुए मोटर वाहन अधिनियम के अंतर्गत कई धाराओं में कुल बत्तीस हजार रुपये का चालान किया गया। इस पूरी घटना का वीडियो ऑटो के पीछे बाइक सवार के हेलमेट पर लगे कैमरे में कैद हो जाता है। बाइक सवार ऑटो से कुछ ही दूरी पर था और जैसे ही साइकिल सवार नीचे गिरता है वह भी दंग रह जाता है। जैसे ही इस वीडियो को शेयर किया गया लोगों ने इस पर काफी कमेंट किया। साथ ही दिल्ली पुलिस को टैग करते हुए सख्त एक्शन लिए जाने की मांग की गई थी। दिल्ली पुलिस के इस एक्शन पर सोशल मीडिया यूजर तरह तरह के कमेंट कर रहे हैं। समीर होडर नाम के एक ट्विटर यूजर ने लिखा है कि पुलिस ने बहुत ही अच्छा काम किया है, दूसरों की जिंदगी से खेलने वालों को कड़ी सजा मिलनी चाहिए। डॉक्टर मुकेश सूर्यान ने लिखा है कि ऐसे लोगों को इस तरह की सजा मिलनी चाहिए ताकि आने वाले समय में ये दूसरों को भी इंस्टेंट करने के लिए मना करे। अभिषेक अंडरस्कोर इक्कीस नामक यूजर ने लिखा है कि ऐसे लापरवाह लोगों की जमकर कुटाई भी होनी चाहिए। और हाँ, लोग दिल्ली पुलिस के कदम की सराहना कर रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो पर आप क्या कहेंगे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
वो ठोक गया साइकिल वाले को। ओ हो। मेरे को।
धन्यवाद।